हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करेंगे dream eleven E C C T ten दो हज़ार चौबीस की। आज से एक टी टेन सीरीज स्टार्ट हो रही है, यूरोपियन क्रिकेट चैंपियनशिप। इसके पहले मैच के बारे में अपन डिटेल में बात करेंगे, इसीलिए वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करे, ताकि आपको इस मैच और इस सीरीज से रिलेटेड सारी जानकारी मिल जावे। ठीक है, कितने मैच होंगे, कितनी टीमें हैं, कौन कौन सी टीमें होगी, सभी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, इसीलिए वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करे। साथ ही इस मैच के बारे में मैं आपको डिटेल में जानकारी दूंगा। ठीक है, यह बहुत ही बड़ा टूर्नामेंट है, लगभग एक महीने के करीब ये टूर्नामेंट चलेगा और इसमें एक सौ बत्तीस मैच होंगे, एक सौ सत्ताईस या एक सौ बत्तीस मैच होंगे और लगभग बत्तीस टीम इस ग्रुप में है। ठीक है, ई सी सी के जो चैंपियनशिप है इसमें बत्तीस टीमों ने भाग लिया है। तो आपको हमारे चैनल के साथ जुड़ने से अच्छी खासी हेल्प हो सकती है, क्योंकि हम इस टूर्नामेंट को पूरी तरह से कवर करेंगे। दिन के पांच मैच होते हैं तो हम पांचों के वीडियो बनाएंगे ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आवे और सभी प्लेयरों के स्टेट लाने की आपके लिए कोशिश करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को पूरा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, पहले बात करते हैं इस मैच की। तो पहला मैच खेला जाएगा यूरोपियन क्रिकेट चैंपियनशिप का, टर्की वर्सेस एस्टोनिया के बीच। ठीक है, इस मैच में एस्टोनिया की टीम बहुत ज़्यादा मजबूत है क्योंकि एक्सपीरियंस प्लेयर है और टर्की की टीम के मुकाबले आसानी से मैच जीत सकती है। ठीक है, मैच की टाइमिंग की बात करें तीन बज के पंद्रह मिनट पर होगा और डेट तेईस सितंबर दो हज़ार चौबीस आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो काटमा ओवल काटमा में मैच है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच होती है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। और एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर एक सौ चालीस से लेकर एक सौ पचास का बन सकता है। ठीक है, लेकिन अगर एस्टोनिया की टीम बैटिंग करेगी तो यह स्कोर थोड़ा अच्छा खासा भी बन सकता है। वेन्यू रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है क्योंकि पहला ही मैच है। ठीक है, पहले बात करते हैं अपन एस्टोनिया की। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है बिना स्किप करें, क्योंकि यह मैच इन्वेस्टमेंट पर्पज से भी बहुत अच्छा मैच होता है, क्योंकि इसमें फिक्सिंग जीरो के पर जीरो परसेंट के बराबर होती है। ठीक है, यानी नी के बराबर फिक्सिंग होती है। ठीक है, तो अपनी जानकारी इसमें इंपॉर्टेंट होती है, जो जो अपने को नॉलेज है उसके हिसाब से अपने को टीम बनानी पड़ती है और मैं आपको सभी के बारे में डिटेल में जानकारी दे दूंगा। पहले बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की, जिसका पहला ही मैच है। ठीक है, इसलिए प्लेइंग इलेवन फिक्स नहीं करिए, लेकिन मैं आपको सभी के स्टेट्स के साथ साथ बताता जाऊंगा कौन सा प्लेयर किस नंबर पर बैटिंग करता है। सबसे पहले स्टीफन गाउच, जिसने टी टेन के इक्यावन मैच में बारह सौ इकहत्तर रन बनाए इक्यावन की एवरेज से, तैंतीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए इक्कीस विकेट लिए। यह आपको जबरदस्त बैटिंग देगा और ओपनिंग खेलता है। ठीक है, साथ ही आपको बॉलिंग भी दे सकता है थोड़ी बहुत। ठीक है, बॉलिंग कंफर्म नहीं डालेगा लेकिन बैटिंग बहुत जबरदस्त करता है और इस मैच में सी वी सी का बहुत बेहतरीन चॉइस है, क्योंकि जो टर्की के सामने वाली टीम है उसका बॉलिंग इतनी कुछ खास नहीं है। ठीक है, बॉलिंग ना बैटिंग, तो स्टीफन गाउच इस मैच में बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस कर सकता है, ओपनिंग बैटिंग करेगा।
इसके बाद है स्टुअर्ट हुक, जिसने उनतीस मैच में सात सौ तिरपन रन बनाए बयालीस के शानदार एवरेज से। यह भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, यह भी नंबर चार पाँच पर आपको बैटिंग देगा और अच्छी स्ट्राइक रेट से रन बनाता है, ठीक है। इसके बाद है साहिल चौहान, जो नंबर चार से पाँच के करीब खेलता है। इस टी टेन करियर में इसने छत्तीस मैच में नौ सौ इक्यावन रन बनाए, पैंतालीस की एवरेज से चौदह ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए आठ विकेट लिए। बैटिंग बहुत बढ़िया करता है, ठीक है। इसके बाद है बिलाल मुसाद, जो नंबर तीन पर बैटिंग करता हुआ दिखेगा अपने को। पैंतीस मैच में इसने चार सौ अट्ठासी रन बनाए अट्ठारह की एवरेज से, अट्ठाईस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चौदह विकेट लिए, ठीक है। यह भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों करता है। इसके बाद है अरसलान अमजद, जिसने अभी बत्तीस टी टेन के मैच में एक हज़ार उनतीस रन बनाए बयालीस के शानदार एवरेज से। यह भी बैटिंग करता है ओपनिंग में और बहुत बेहतरीन शॉट लगाता है, अच्छी स्ट्राइक रेट से बैटिंग करता है, लंबे लंबे छक्के मारता है, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। दस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट भी लिए। इसके बाद है आदित्य पॉल, जो इस टीम का एक मेन बॉलर है, इकतीस टी टेन के मैच में अड़तीस रन बनाए, सैंतालीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए इक्कीस विकेट लिए। यह आपको कंफर्म दो ओवर की गेंदबाजी देगा। इसके बाद है डेविडसन रॉबिन्सन रॉबसन, जिसका सिलेक्शन खूब आई है, लेकिन मैं आपको इस प्लेयर के बारे में बता दूं, बॉलिंग तो कंफर्म देगा लेकिन इस प्लेयर को विकेट बहुत कम मिलते हैं, ठीक है। और बैटिंग अच्छी खासी कर सकता है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर हमेशा इसका नंबर छः से सात के बीच रहता है, ठीक है। तो इसलिए आपको ट्राई करना हो इसको तो बैटिंग ऑर्डर के ऊपर डिपेंड रहेगा। अगर टॉप ऑर्डर में खेलेगा तो अपन इसको ट्राई करेंगे, वरना इसको ट्राई नहीं करेंगे। चौंतीस टी टेन के मैच में तीन सौ उनपचास रन बनाए, बाईस की एवरेज से सत्तावन ओवर की गेंदबाजी, पंद्रह विकेट लिए। इसके बाद है प्रणय घीवाला, यह भी आपको दो ओवर की गेंदबाजी देगा और एक विकेट टेकर गेंदबाजी, क्योंकि इसका रिकॉर्ड देखोगे तो बत्तीस मैच में सत्ताईस रन चौपन ओवर की गेंदबाजी, छब्बीस विकेट लिए। इसके बाद है कैली वेसलापू, जिसने पैंतीस टी टेन के मैच में छियालीस रन बनाए, सत्ताईस विकेट नहीं पैंतीस टी टेन के मैच में छियालीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सत्ताईस विकेट लिए, बॉलिंग करवा सकता है। इसके बाद है मैरिको वाइक, जो विकेट कीपिंग सेक्शन में देखने को मिलेगा, पच्चीस मैच में एक सौ तिरासी रन बनाए, छब्बीस की एवरेज से, अच्छा प्लेयर है, खेलेगा तो इंपॉर्टेंट होगा। इसके बाद है अली रजा, जिसका भी रिकॉर्ड देखेंगे तो अपन पंद्रह मैच में तीन सौ बयालीस रन है, अड़तीस के शानदार एवरेज से, चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिया है। इंपॉर्टेंट होगा, खेलेगा तो, और किस पोजीशन पर खेलेगा वो भी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। इसके बाद है हार्दिक प्रजापति, छः मैच में अट्ठासी रन बनाए, बाईस की एवरेज से। इसके बाद है रूपम भूरा, जिसने आठ टी टेन के मैच में दो सौ छब्बीस रन बनाए, बत्तीस की एवरेज से, नौ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। तो इंपॉर्टेंट है, खेलेगा तो अपन बिल्कुल इसको पिक करेंगे क्योंकि बैटिंग अच्छी कर रहा है, ठीक है। इधर से मैंने सभी के स्टेट्स बता दिए, अब किन किन को सेलेक्ट करना है वो तो अपन बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से ही होगा, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर में टॉप फोर तो अपने लिए फिक्स होता है, तो उनमें जो भी होगा अपन उन सबको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और इस बात करते हैं अपन दूसरी टीम की, टर्की की, जिसका अभी पहला ही मैच है और पहला प्लेयर है अब्दुल्ला लोधी, ठीक है, जिसने टी टेन के चौबीस मैच में पाँच सौ पैंतीस रन बनाए, पैंतीस की एवरेज से, आठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। बॉलिंग थोड़ी कम करवाता है लेकिन बैटिंग ज़बरदस्त करता है, ठीक है, और इस टीम का बहुत अच्छा प्लेयर है। इसके बाद है अली तुर्कमैन, जो इस टीम का सबसे बेहतरीन प्लेयर बोल सकते हो आप इसको, क्योंकि बैटिंग भी ज़बरदस्त करता है, साथ ही आपको दो ओवर की बढ़िया गेंदबाजी देगा, वो भी स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी देता है, ठीक है। इकतीस टी टेन के मैच में दो सौ बावन रन बनाए चौदह की एवरेज से, तिरपन ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए छब्बीस विकेट लिए। बैटिंग भी करेगा, साथ ही आपको दो ओवर की गेंदबाजी भी देगा और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बिल्कुल पिक करना है। इसके बाद है रोमियो नाथ, जिसने उन्नीस मैच में एक सौ पचहत्तर रन बनाए तेरह की एवरेज से। इसके बाद है गोरखान अल्ता, जिसने बीस मैच में एक सौ चौपन रन बनाए ग्यारह की एवरेज से, टी टेन में छब्बीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए बारह विकेट लिए। इसके बाद है मुरात यिलमज, जिसने सत्ताईस टी टेन मैच में एक सौ सात रन बनाए पंद्रह की एवरेज से, इक्कीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए आठ विकेट लिए। बैटिंग भी कुछ खास नहीं करता, ना ही बॉलिंग, तो इसको ट्राई नहीं करना। और सामने वाली टीम की बैटिंग हद से ज़्यादा अच्छी है, ठीक है, और बॉलिंग इसके बॉलिंग कराने पर अच्छे खासे रन पड़ ही सकते हैं और बैटिंग इसकी कुछ खास है नहीं। इसके बाद है मोहम्मद बेसिर, जिसने चार मैच में सात रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। इसके बाद है जफर दुर्माजिया, आपको बॉलिंग देगा दो ओवर की और एक अच्छा गेंदबाज है, ठीक है। अट्ठारह टी टेन के मैच में पैंसठ रन बनाए, चौबीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चौदह विकेट लिए। इसके बाद है कुरसाद दलियान, जिसने अट्ठारह टी टेन के मैच में एक सौ उनतीस रन बनाए, ग्यारह की एवरेज से छब्बीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए। यह आपको कंफर्म दो ओवर की गेंदबाजी देगा, साथ ही टॉप फोर के अंदर बैटिंग भी कर सकता है, ठीक है। इस वजह से आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बिल्कुल पिक कर सकते हो, खेलता है तो। इसके बाद है मार्टकैन फिलीज, जिसने अट्ठारह टी टेन के मैच में बहत्तर रन बनाए बारह की एवरेज से। उसके बाद है मोहम्मद कुरासत, जिसने टी टेन तो नहीं खेला लेकिन चार टी ट्वेंटी मैच का रिकॉर्ड है, जिसमें पाँच ओवर की गेंदबाजी कराई थी, दो विकेट लिए थे। इसके बाद है सरदार एमिर, जिसने एक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेला है, जिसमें इसने दो ओवर की गेंदबाजी कराई थी, विकेटलेस गया था। इसके बाद है इलियास कैटिन, जिसने डोमेस्टिक के पच्चीस मैच में एक सौ इक्यासी रन बनाए, इकहत्तर ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए इकतालीस विकेट लिए, ठीक है। तो टॉप ऑर्डर में खेलेगा तो डिफरेंशियल के तौर पे अपन इसको ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद है मुराद डेमरेट्स, जिसने डोमेस्टिक के तीन मैच में चार ओवर की गेंदबाजी कराई और तीन विकेट लिए, ठीक है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो सभी अपन सेलेक्ट करेंगे बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन के हिसाब से, क्योंकि कुछ खास प्लेयर इनके पास है ही नहीं। जो ठीक ठाक प्लेयर है वो टॉप के है, जैसे कि रोमियो नाथ हो गया, अली तुर्कमैन हो गया, अब्दुल्ला लोधी, ये तीन चार प्लेयर तो कंपलसरी ये खेलते हैं, तो किसी भी पोजीशन पर खेलें, ठीक है। अब बात करते हैं अपन बेंच डेमो टीम की। दोनों ही टीमों के स्टेट्स के मुताबिक मैंने डेमो टीम बना रखी है, ठीक है। और आप इसको डेमो टीम ही समझना, मेन टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, क्योंकि मैंने मैन मैन प्लेयर इस टीम में से दोनों टीमों में से छाटे हैं, क्योंकि कौन खेले कौन नहीं खेले वो फिक्स नहीं है अभी। विकेट कीपिंग सेक्शन से अब्दुल्ला लोधी और एस हुक को लिया है। बैटिंग सेक्शन से अली रजा, अली तुर्कमैन, अरसलान अमजद, ठीक है।
ऑलराउंडर सेक्शन से एस गाउच, गोरखान अल्ता, बिलाल मसूद, साहिल चौहान। बॉलिंग सेक्शन से मैंने लिया है डेविड रॉबिन्सन और जफर दुर्माज, ठीक है। फिलहाल के लिए डेमो टीम आप सेव कर लो, डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। और टीम बनती है batting order, playing eleven, toss update सभी चीज़ों के ऊपर निर्भर करती है, तो टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी और batting order, playing eleven, toss update सभी चीज़ों की जानकारी भी टेलीग्राम पर मिलेगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। ऐसा यूट्यूब पर एक ही चैनल होगा जो आपको दिन के पांच मैच और सीरीज के सभी मैच कवर करके देगा। तो आपको हमारे चैनल के साथ जुड़ने से अच्छी खासी हेल्प हो सकती है, क्योंकि जैसे एक टीम का एक मैच कंप्लीट होता है तो हम उसका batting order, playing eleven set करके परफॉर्मेंस लिख के और नया वीडियो लाते हैं ताकि आपको एक अच्छी खासी हेल्प हो सके हम टीम बनाने में, ठीक है। और यह सीरीज इंटरनेशनल सीरीज है तो फिक्सिंग के चांस बहुत कम है, इसलिए इन्वेस्टमेंट पर्पज से भी बहुत अच्छी सीरीज है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। धन्यवाद।